हमारे घर के दर्बाजे पर अगर कोई दान मागे तो हमकसर दर्बाजा बंद कर लेते हैं और राजधाने दिल्ली में एक ऐसे ही बाबा है जिन्हें देखकर लोगों के घर के दर्बाजे खुल जाते हैं जिहां आप सोचकर हैरान हो रहे होगे कि आखिर ये बाबा कौन सा है जिसको देखकर लोग अपना दर्बाजा खोल देते हैं या जिनको देखकर दर्बाजा खोल जाता है ये बाबा लोगों से दान में पैसे नहीं बलकि दवाईया मागते हैं आप ये भी सोचकर हरान हो रहे होगे कि आज तक बाबा को आपने दान में कपड़े और पैसा मागते हुए देखा होगा लेकिन ये कौन सा बाबा है जो पैसे नहीं बलकि दवाईया मागता है क्या कभी आपने सोचा है कि इस्तेमाल के बाद बची जो दवा आप फेक देते हैं वो किसी जरूरत मंद के काम आ सकती है हम आपको बता दे कि 2008 में लक्षमी नगर में मैट्वो के साइड पर जो हाथसा हुआ था उसने कुछ मजदूरों की जान ले ली हाथसे में तमाश वीनों में एक इनसान ऐसा भी था जो घायल मजदूरों के पीछे अस्पताल तक गया वहाँ उसने देखा कि मजदूरों को मामूली मरहम पट्टी करने के बाद ये कहकर वापस भेजा जा रहा है कि दवाए नहीं है खरीद के लाओ तो इलाज कर देंगे मजदूर मायूस होकर वापस चले गए लेकिन एक इनसान नहीं गया और वे थे मेडिसीन बाबा जी हाँ आपने बहुत से बाबाओं का नाम सुना होगा आपने गूगल बाबा का भी नाम सुना होगा लेकिन क्या आप मेडिसीन बाबा का नाम सुने है तो आज हम आपको बताएंगे कि मेडिसीन बाबा क्या है और इनकी कहानी क्या है कैसे नाम इनका पड़ा मेडिसीन बाबा मेडिसीन बाबा का नाम ओमकार नाथ है साथ का सरनेम वो नहीं लगाते क्योंकि उनका मानना है कि पहले आदमी को इंसान बनना चाहिए उसके बाद जाती और धर्म होता है अब तो बाबा इस नाम के मोह में से उपर उठ शुके हैं अपना परचाएं मेडिसीन बाबा के तोर पर दे देते हैं बाबा नी अपने जिन्दगी में ज़्यादा कमाई नहीं की, किसी नामचीन कालोनी के घर में नहीं थे बस्ती में किराय के घर में अपनी पतनी और मानसिक रूप से विकलांग बेटे के साथ रहते हैं दबाएं जमा करने के लिए मेडिसीन बाबा दिल्ली के ऐसे इलाकों में घूमते हैं जहां सम्रित परिवार रहते हैं और जो महगी दबादान कर सकते हैं बाबा रोज सुबए एक भगवा कुरता पहन कर मंगला पूरी के अपने घर से निकल कर शहर के अलग-अलग इलाकों में जाते हैं और केसर रंग का कुरता पैजामा पहने जब इस सड़कों पर निकलते हैं तो लोगों के बीच कौतुहल बन जाता है लोग आश्यर में पढ़ जाते हैं कि आखिर ये बाबा कौन है आवाज लगा-लगा कर लोगों से वो दवाएं देने को कहते हैं वो उनके लिए बेकार है बाबा के कुरते पर आगे हिंदी में और पीछे अंग्रेजी में चलता-फिरता मेडिसीन बैंक लिखा होता है सोचे हमारे दिल्ली में भी ऐसे बाबा है जो किसी अजूबी से कम नहीं है बाबा के कुरते में लिखा होता है चलता-फिरता मेडिसीन बैंक आपने बहुत से बैंकों का नाम सुना होगा पंजाब बैंक, S.B.I. बैंक, लिउनियन बैंक लेकिन आप चलता-फिरता मेडिस सकता है यानि इस बैंक में सारी मेडिसीन होती है और नमबरों का हेर फेर होता है और आपके नमबर से मेडिसीन मिल जाती है चाहे कोई महगी हो या सस्ती हो हर प्रकार की दवाएं मेडिसीन बाबा के बैंक में होती है डीटी सी बस में अपना senior citizen पास लिए जहां बस नहीं पहुँचती वहाँ पैदल भी ये बाबा चलते हैं। बच्पन में बारह की उम्र में एक्सीडेंट में एक पैर टेड़ा हो जाने के बाद मैडिसीन बाबा उसके बाद भी 5-6 किलोमीटर चल लेते हैं। शुरू में लोगों को उन पर भरोसा नहीं हुआ। तरह तरह के सवाल भी पूछे जाते थे। कुछ ओल जलूल बाते भी करते थे तो कुछ उनका होसला भी तोड़ने वाले हुआ करते थे। पहले लोग कहते थे कि इससे भीख मागने का नया तरीका निकाल लिया है। लेकि कंट्रोल डेपार्टमेंट वालों ने कारवाही की थमकी दी कि बिना लाइसेस दवाएं बाठते हो अंदर कर दिये जाओगे। लेकिन बाबा लगे रहे और धीरे धीरे सब पटरी पर आने लगे। बाबा ने कहा कि हम परुपकार के लिए करते हैं और उपकार करना कोई गलत काम नहीं है। लोग साथ आने लगे अब उनके नाम से एक पूरा ट्रस्ट खड़ा हो गया। इसी काम से जुड़े और एंजियो भी उनके साथ काम करने लगे। बाबा के काम पर इतना भरोसा किया जाने लगा कि कई डॉक्टर अब बाबा से दवाएं लेकर लोगों कारी है। सच कहा जाता है कि हर चीज पढ़ाई और डिगरी नहीं होती। बाबा हर महिने दो से तीन लाख रुपए तक की दवाएं जमा कर लेते हैं। हर रोज दिन के आखिर में एकठा दवाओं को वकाइदा केटे लॉक करते हैं। इसमें दवाओं के बैस नंबर से ले और जरूरत मंदों को मुफ्ते में दवा बाठते हैं। सोची ऐसा उपकारी बाबा कहा होगा। लेकिन ऐसा उपकारी बाबा मैडिसीन बाबा है जो तिल्ली में है। अहिंसा फाउंडेशन के सहयोग से काम कर रहे ओंकार नाथ कुछ संस्थाओं और एंजियों को भी दव पाएंदान देते हैं। बाबा की सीधी साधी और सुल्ची हुई सोच है मेरे मागने से किसी के जंदगी बच रही है तो इसमें क्या हर्च है। इतना उपर सोचते हैं बाबा, बाबा की सोच है कि अगर मेरे मागने से किसी की लाइफ बच रही है तो इसमें क्या हर्च बाबा दिल्ली के लोगों से चाहते हैं कि वो कम से कम एक पत्ता दबाई उन्हें दे जिसे वो अपने नेटवर्क से जरूरत मंदों तक पहुंचाएंगे दिल्ली में कई जगए पर मंदिरों और अस्पतालों में बाबा ने डोनेशन बॉक्स भी लगा रखे हैं जिसमें लोग दबाईयां डाल सकते हैं आपने बहुत सारे डोनेशन बॉक्स देखे होगे जाहे मेट्रो की बात करें या तो किसी बड़े होटल की बात करें लेकिन वहाँ पे पैसे दे जाते हैं लेकिन बाबा के डोनेशन बॉक्स में दबाईयां दी जाती है और वो दबाईयां किसी के उपकार और किसी के परुपकार के लिए जाती है बाबा अपने इस अव्यान को आगे बढ़ाना चाहती है देश के अलग-अलग राज्यों में भी ऐसा बैंक खोलना चाहती है बविश में एक बढ़ा दफ्तर और इस्टोरेज के लिए जादा जगए किराय पर लेने की योजना भी बाबा बना रहे है लेकिन फंड की कमी के बज़े से बिस्तार नहीं कर पा रहे है अपने आसपास के चिल्ले पॉंच से हम इतने उल्चे रहते हैं कि अपने जिन्दगी की छोटी मोटी परेशानियों से उपर उठ कर नहीं देख पाते हैं नहीं सोच पाते कि हमें से बाहर की एक दुनिया है और उसमें लोग रहते हैं ऐसे में कोई अपनी कीमत पर दूसरों की सुध लेने निकल पड़े उसकी कहानी हमारे वक्त में जिन्दा बची उम्मीद का बयाँ बन जाती है। तो दोस्तों अब आप भी समझ गए होगे कि हमारे वीज एक ऐसा जीता जाकता बाबा है जिसका नाम है मेडिसीन बाबा। मेडिसीन बाबा अपने लिए कुछ नहीं करते हैं। मेडिसीन बाबा परोपकार के लिए लोगों की भलाई के लिए करते हैं। सोचे आज के समय पे बाबाओं के कितने करतूत सामने आते हैं लोग अपना आलिशान घर बनाते हैं अपनी समराज बनाते हैं और कई सारे उनके सुख के सुविधाओं के लिए उनके पास बहुत सारे चीजे होती है लेकिन मेडिसीन बाबा एक ऐसे बाबा है जो कि अपने लिए नहीं बलकि लोगों के लिए जीते हैं सोचे आपने बहुत सारे बाबाओं की कहानी सुनी होगी बहुत सारे बाबाओं के बारे में जाना होगा लेकिन क्या आप कभी सोच सकते हैं कि हमारे बीच, हमारे दिल्ली में, हमारे देश में एक ऐसा बाबा है जो लोगों के लिए चीता है सच कहा जाता है कि अगर किसी में किसी के परोपकार के लिए सची स्रद्धा हो सच्चा उसका इरादा हो तो वो कुछ भी कर सकता है और वो मेडिसीन बाबा के साथ हुआ मेडिसीन बाबा आज लोगों के बीच इतना फेमस हो चुके हैं कि उनको लोग ढूंडते रहते हैं बाबा रोज जिस प्रकार से भगवा कुरता पहन कर निकलता है तो बाबा ये सोचता है कि हम आज लोगों के लिए कुछ भला करेंगे जिहां ये बाबा मंगलापुरी से निकलता है और ये दिल्ली के अलग-अलग शेहरों में जाता है इस बाबा की कहानी बहुत ही रोचक है लोग देखकर हैरान हो जाते हैं कि ये बाबा कैसा बाबा है जिसके कुर्टे पर लिखा होता है कि चलता फिरता मेडिसीन बैंक जी हाँ बैंकों का नाम सुनते ही हमें बड़े बड़े बैंक के याद आते हैं बड़े बैंकों का पैसा दिखता है लेकिन क्या आप कभी सोचे हैं कि एक ऐसा भी बैंक है जहां पे पैसा नहीं होता इस बैंक पे लोगों की भलाई के लिए दवाएं होती है वो दवाएं हर प्रकार से होती है हर नमबर से होती है और वो दवाएं लोगों के हिद में काम आती है शुरू में लोगों का उन पर भरोसा नहीं था हर किसी को होता है जब ऐसे लोग ये ऐसा काम करते हैं तो लोग सोचते हैं कि हो सकता है ये पागल होगा लेकिन जब लोगों को इस समझ में आया कि बाबा ये पागल नहीं है ये बाबा लोगों के लिए जी रहा है और ये बाबा ही एक ऐसा बाबा है जो इनसानियत को साबित कर रहा है जब बाबा से उस सवाल पूछा जाता है तो लोग ओल जलूल जवाब देते हैं कि बाबा ये कैसा होगा तो बाबा उनको समझाता है कि ये कोई हम इससे अपनी धरोहर नहीं बनाने वाले हैं इससे हम अपना महल खड़ा करने वाले नहीं हैं ये हमें किसी काम के नहीं है, हमें बेंच कर पैसा में खटा नहीं करना है केबल और केबल हम लोगों की भलाई के लिए करते हैं उन गरीबों के लिए करते हैं जिनके पास दबाई लेने के लिए पैसा नहीं होता जिन लोगों को डॉक्टर मरहम पट्टी लगा कर वापस कर देते हैं बड़े-बड़े इलाज नहीं कर पाते हैं ऐसे लोगों की बाबा मदद करते हैं उनको दबाई मोहया कराते हैं और ये बाबा की इंसानियत है कि बाबा अपने आपको इनके लिए समर्पित किया है जो लोग अपने आप से हारे हुए हैं जो लोग अपने आस पास आपको बता दे कि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो बा अपनी कमजोरियों से परेशान होते हैं हम लोग ऐसे हैं कि अपने आज़ पास के चिल पौं में हम इतने उलजे हुए होते हैं कि हम पने जिन्दगी की छोटी मोटी परेशानियों से उपर ने उट पाते तो हम दूसरों के लिए क्या मंदद करेंगे लेकिन हमारे देश में, हमारे दिल्ले में एक ऐसे बाबा है, मेडिसीन बाबा जो लोगों को परोपकार करते हैं, लोगों के लिए चीते हैं हमें ऐसे बाबा से सीख लेनी चाहिए, ऐसे बाबाओं का साथ देना चाहिए और जो भी आज इस बाबा की कहानी को सुन रहा है इस बाबा के ट्रस्ट को बाबा के साथ दे और बाबा के इस अवियान को आगे बढ़ाएं इसे के साथ अब शेक आपसे विदा लेता है आप ऐसे जानकारी के लिए देखते रहे हमारा चैनल और हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें कर दिए्सक रिए 김 कानल झाल झाल कर भो और जय सब्सक्राइब विदाध कर माल